Welcome to SS defence academy. Friends, आज के इस वीडियो सेशंस में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं CRPF कांस्टेबल ट्रेड्समैन का जो एग्ज़ाम 2013 में 7/4/2013 को ग्रुप सेंटर मुजफ्फरपुर सेंटर पे ट्रेड्समैन सफाई कर्मचारी का जो एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था और उस एग्ज़ाम में जितने भी क्वेश्चंस बने थे उन सबको आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ये जितने भी क्वेश्चंस मैंने इस पीडीएफ में इंक्लूड किया हूँ 100% रियल और ऑथेंटिक है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि SSS defence Academy ये जो चैनल है इस पर कोई भी अगर एग्जाम के एनालिसिस दिया जाता है तो 100% रियल क्वेश्चंस को ही प्रोवाइड किया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, इस एग्जाम में जो कांस्टेबल ट्रेड्समैन का एग्जाम हुआ था टोटल 100 नंबर का हुआ था। देखिए 100 में 50 नंबर का तो trade question था और 50 में देखिए 20 प्रश्न जो आया था ये जीके का क्वेश्चन था। 20 प्रश्न जो था ये जीके का क्वेश्चन पूछा गया था और मैथ के 8 क्वेश्चन पूछे गए थे, रीजनिंग के 12 क्वेश्चन पूछे गए थे और हिंदी के 10 क्वेश्चन पूछे गए थे और 50 ट्रेड के क्वेश्चन पूछे गए थे। इस तरह टोटल 100 क्वेश्चन पूछे गए थे। तो फ्रेंड टोटल 100 क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमें टोटल 100 क्वेश्चन तो नहीं मिला, लेकिन देखिए जीके के हमें लगभग 19 क्वेश्चंस मिला है जो रियल और ऑथेंटिक है। मैथ में 8 में 8 क्वेश्चंस मुझे मिल चुका है और उसके बाद रीजनिंग में लगभग सभी क्वेश्चंस नहीं मिला है, लगभग इसमें भी आ, 8 या 9 क्वेश्चंस मिल गया है और हिंदी में 10 में 10 क्वेश्चंस मिला है। और देखिए trade question में हमें लगभग देख सकते हैं आप लगभग 36 क्वेश्चंस रियल और ऑथेंटिक्स मिला है। तो फ्रेंड्स वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। जो भी कैंडिडेट CRPF paramedical staff में सफाई कर्मचारी पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई किए हैं उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि इसमें आप सभी को trade questions भी मिलने वाला है कि किस लेवल के क्वेश्चंस पूछा गया था। आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है टेलीग्राम चैनल का। आप वहां से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल से जुड़ के। और फ्रेंड्स मैंने आपको लगभग 2011 से लेकर 2015 तक जितने भी CRPF tradesman का एग्जाम हुआ है पैरामेडिकल स्टाफ का, उन सब में जितने भी ट्रेड के क्वेश्चंस पूछे गए थे उनको हम प्रॉपर वे में पार्ट वाइज 50-50 क्वेश्चंस में आपको प्रोवाइड किया हूँ। लगभग 5 पार्ट में लगभग 250 क्वेश्चंस आपको ट्रेड रिलेटेड क्वेश्चंस कराए हूँ सफाई कर्मचारी के लिए। उसका प्लेलिस्ट बना है, देख लीजिएगा। आप ये यूट्यूब पर देखेंगे तो सबसे पहले मेरा ही वीडियो आपको देखने को मिलेगा, तो आप सर्च करके भी देख सकते हैं trade questions के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, देरी न करते हुए सभी क्वेश्चंस को एक एक करके डिस्कस करते हैं। वीडियो को पेशेंस बनाकर देखिएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंस है, यहाँ से आपको अच्छा एनालिसिस मिलने वाला है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग जनरल नॉलेज के फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
भारत का कौन सा राज्य सोयाबीन का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो ये है मध्य प्रदेश। कौन सा है सबसे बड़ा उत्पादक है सोयाबीन का? वो है राज्य मध्य प्रदेश। सेकंड देखिए, राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ के संस्थापक कौन थे? तो राणा कुंभा थे। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, उड़ीसा में सूर्य मंदिर के संस्थापक कौन थे? तो नरसिंह देव प्रथम थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, रेडियो संकेत का प्रसार किस मंडल में अत्यधिक प्रभावित होता है? तो वो मंडल है आयन मंडल। क्वेश्चन देखिए फाइव, प्रकाश सबसे तेज गति किसमें करता है? आप सभी जानते हैं निर्वात यानी खाली वैक्यूम में प्रकाश सबसे ज़्यादा तेज गति से गमन करता है, शून्य में। क्वेश्चन सिक्स देखिए, पिंक सिटी किसे कहा जाता है? जयपुर को कहा जाता है। सेवन देखिए, अमेजन नदी किस देश में बहती है? ऑप्शन था ब्राजील, चाइना, इंग्लैंड, जिम्बाब्वे। तो ब्राजील हो जाएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही। और आपको कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि अमेजन नदी और किस किस देश से में बहती है। क्वेश्चन एट देखिए, कंप्यूटर में अधिकांश प्रोसेसिंग किस में होता है? तो सीपीयू में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए नाइन्थ, मनुष्य द्वारा प्रयोग की जाने वाले प्रथम धातु तो है तांबा। क्वेश्चन टेन देखिए, सैटेलाइट लॉन्चिंग सेंटर कहाँ स्थित है? तो श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश में है। क्वेश्चन इलेवन देखिए, भारत में कौन सी संस्था राजकोषीय नीति बनाती है? तो वो बनाती है वित्त मंत्रालय जो है ये राजकोषीय राजकोषीय नीति बनाती है। क्वेश्चन ट्वेल्व देखिए, गौतम बुद्ध के प्रवचनों की कौन सी भाषा थी? पाली भाषा थी। क्वेश्चन थर्टीन देखिए, एक खिलाड़ी ने किस खिलाड़ी ने एक टेस्ट पारी में सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं? ऑप्शन है Jayawardene, Sachin Tendulkar, Brian Lara, Ricky Ponting. तो बिल्कुल ऑप्शन सी होगा, ब्रायन लारा सबसे ज़्यादा रन बनाए थे 400। क्वेश्चन फोर्टीन देखिए, गंगा नदी की सबसे लंबी सहायक नदी कौन है? तो गंगा नदी की सबसे लंबी सहायक नदी यमुना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, कुरुक्षेत्र के युद्ध में सबसे कम उम्र के शहीद कौन हुए थे? तो ये कम उम्र में सबसे पहले शहीद हुए थे अभिमन्यु। क्वेश्चन देखिए सिक्सटीन, शरीर का कौन सा अंग पित्त नामक द्रव्य का उत्पादन करता है? लीवर करता है। क्वेश्चन सेवनटीन देखिए, गोलमाल फिल्म के निर्देशक कौन थे? तो ये रोहित शेट्टी थे। क्वेश्चन एटीन देखिए, भारत के राष्ट्रपति के रूप में चुने जाने वाले उम्मीदवार की न्यूनतम निर्धारित आयु क्या है? तो आप उपराष्ट्रपति के लिए मतलब अगर चुनाव चुने जाने के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष होना चाहिए। क्वेश्चन नाइनटीन देखिए, रेड क्लिफ रेखा किन दो देशों के बीच है? भारत पाकिस्तान के बीच है। अब देखिए मैथ के आठ क्वेश्चन सीरीज के क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, पाँच सौ चौवालीस फिर पाँच सौ नौ, उसके बाद है चार सौ चौहत्तर, उसके बाद चार सौ उनचालीस, फिर आगे क्या होगा। तो देख रहे हैं यहाँ पर घट रहा है ना, डिक्रीज हो रहा है। तो सबसे पहले पैंतीस घटा है, फिर आगे भी पैंतीस, सब में पैंतीस पैंतीस घट रहा है। तो लास्ट जो यहाँ पर दिया है चार सौ उनचालीस, इसमें से पैंतीस घटा लेंगे तो चार सौ चार आ जाएगा, चार सौ चार आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन ट्वेल्व देखिए, कह रहा है ए एक काम को पंद्रह दिन में करता है, बी उसी काम को बीस दिन में करता है। अगर वे चार दिन एक साथ काम करते हैं तो अब काम के अंश कितना होगा, मतलब काम का कितना पार्ट बचेगा। तो देखिए ए, ए, ए कितना दिन में काम करता है, पंद्रह दिन में, बी किसी काम को बीस दिन में करता है। तो सबसे पहले हम लोग मालूम कर लेंगे कि टोटल काम कितना है। तो पंद्रह और बीस का एलसीएम निकालेंगे तो इसका एलसीएम साठ आएगा। तो साठ क्या है यहाँ पर है, टोटल काम निकल के आ गया। तो ए एक दिन में कितना काम करेगा, तो ए एक दिन में चार यूनिट काम करेगा। बी एक, एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, तो तीन, भाग दे देंगे बीस तीन साठ तीन। तो ए और बी एक दिन में कितना मिलकर काम करेंगे, सात। तो कह रहा है कि चार दिन एक, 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 एक साथ काम करते हैं, तो एक दिन में ये लोग सात काम करते हैं, तो चार दिन सात काम करेंगे तो कितना काम कर लेंगे, तो सात चौक अट्ठाईस। तो आप बताइए साठ में से अट्ठाईस काम कर लिए हैं ए और बी मिलकर चार दिन काम करके, तो शेष काम कितना बचा, तो साठ में से अट्ठाईस घटाएंगे बत्तीस। ठीक है, अब हमें पार्ट निकालना है ना, तो टोटल काम को बत्तीस बटा, टोटल काम को नीचे बट्टा में लिख देंगे, इसको कट करेंगे तो आठ बटा पंद्रह आएगा। यही अब काम का अंश होगा आठ बटा पंद्रह। क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी थ्री, तीन संख्याओं का अनुपात चार अनुपात पाँच अनुपात छः है और उसका औसत पच्चीस है। किसका औसत, तीनों संख्याओं का औसत पच्चीस है, तो सबसे बड़ी संख्या क्या है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि तीन संख्याओं का औसत पच्चीस दिया है तो इन तीन संख्याओं का योग निकाल लेंगे। तो योग क्या होता है, एवरेज गुणे एन। तो योग निकालने के लिए क्या होता है, एवरेज गुणे एन। तो एवरेज कितना है पच्चीस, संख्याएं कितना है तीन, तो पच्चीस तीन पचहत्तर, यानी तीनों संख्याओं का योग कितना आ गया पच-, पचहत्तर। अब देखिए फर्स्ट सेकंड और थर्ड का रेशियो दिया है पाँच अनुपात चार अनुपात पाँच अनुपात छः, तो रेशियो में इनका योग कितना हो जाएगा पंद्रह, जबकि हमारा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना आया है पचहत्तर, तो पंद्रह बराबर पचहत्तर हो जाएगा। तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा पाँच। हमें बड़ी संख्या निकालना है, बड़ी संख्या इसमें कौन है, तो जो ये तीसरी संख्या है छः, तो बड़ी संख्या में हम लोग पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे, छः पच्चीस तीस ही बड़ी संख्या निकल के आ जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, अरुण और दीपक की आयु का अनुपात चार अनुपात तीन है। अरुण और दीपक के आयु का अनुपात चार अनुपात तीन है, यहाँ पर लिख दिए हैं। छः वर्ष बाद अरुण की आयु छब्बीस वर्ष होगी। छः वर्ष बाद कह रहा है कि छब्बीस वर्ष हो जाएगी, तो दीपक और की वर्तमान आयु क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर रेशियो आप देख रहे हैं, ये वर्तमान का रेशियो दिया गया है। तो सबसे पहले ये छः वर्ष के बाद अरुण का आयु छब्बीस वर्ष होगा, तो छः वर्ष पहले कितना होगा, तो छः वर्ष पहले के लिए हम लोग छब्बीस में से छः घटा लेंगे बीस वर्ष का, मतलब अभी जो अरुण है वर्तमान में वो बीस वर्ष का है। तो रेशियो में देखिए रेशियो तीन है वर्तमान का, सॉरी यहाँ पर चार रेशियो दिया गया है, अरुण का, जबकि क्वेश्चन में कितना है बीस वर्ष, तो चार बराबर हो जाएगा बीस के, चार को कितने बार मल्टीप्लाई करने पर बीस आएगा, पाँच बार, तो इस तीन को भी पाँच से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, यानी तो दीपक की आयु निकल जाएगा तीन पचे पंद्रह वर्ष। इस तरह आप लोग बना लीजिएगा। क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी फाइव, घड़ी के कीमत में तीस परसेंट की वृद्धि करने के बाद दस परसेंट की छूट दी जाती है, ठीक है, तब कितने परसेंट का लाभ होगा। तो सबसे पहले हम लोग मान लेते हैं गाड़ी का जो एम आर पी है वो हंड्रेड परसेंट है, ठीक है, तो हम लोग इसे एरो मेथड के माध्यम से बनाएंगे, ठीक है, बहुत आसान हो जाएगा। सबसे पहले तीस परसेंट की वृद्धि हो रहा है तो सौ से तीस परसेंट की वृद्धि यानी एक सौ तीस पर पहुँचे, ठीक है, फर्स्ट। उसके बाद फिर कर रहा है वृद्धि करने के बाद दस परसेंट की छूट मिल रहा है, कितना परसेंट के, सौ पर दस परसेंट की छूट यानी नब्बे पर। अब इसको क्या कीजिए, इसके बट्टा में हंड्रेड लिख लीजिए, ऊपर मल्टीप्लाई कर दीजिए और कट कीजिए, जीरो से जीरो कट गया, कितना आया तेरहवा सत्रह सौ। ये सौ से जितना ज़्यादा होगा उतना वृद्धि होगा, अगर सौ से इतना कम आया वो कमी होगा। तो एक सौ सत्रह आया ना, सत्रह की वृद्धि दिखाई दे रहा है क्योंकि हम लोग एम आर के पी कितना माने हैं हंड्रेड, तो हंड्रेड से ऊपर देखेंगे, इसमें ऊपर देखा है दिखाई दे रहा है आपको सत्रह, तो सत्रह परसेंट की वृद्धि होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कह रहा है एक बाग में कुछ बत्तख तथा कुछ बकरियां हैं, ठीक है, बत्तख और बकरियां हैं किसी किसी बाग में, ठीक है, बाग मतलब फुलवारी में। यदि सिर की संख्या अड़तालीस है, हेड की संख्या कितना है अड़तालीस, तो पैरों की संख्या और तथा पैरों की संख्या एक सौ चालीस है, तब बकरियों की संख्या कितनी है। बहुत इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स। देखिए इसमें क्या होता है, जब कभी कभी बकरियों की संख्या पूछ लेगा, कभी बत्तख की पूछ लेगा, मतलब इसमें क्या होता है कि जैसे चार पैरों वालों की संख्या पूछता है, कभी दो पैरों वाले की संख्या पूछता है। तो देखिए जब भी चार पैरों वालों की संख्या पूछे तो वहाँ पर फार्मूला लगेगा L by two minus H, ठीक है। यहाँ पर एल का मतलब होता है लेग मतलब पैर, एच का मतलब हेड। अगर दो पैर वाला पूछता है तो वहाँ पर फार्मूला लगेगा two H minus L by two, आराम से निकल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बकरी की संख्या निकलना है, यानी बकरी के चार गो पैर होते हैं ना, तो चार पैर वाले की संख्या निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर लेग की कितना, पैरों की संख्या कितना है एक सौ चालीस, तो फार्मूला में रखेंगे एल की जगह पर एक सौ चालीस, फिर बट्टा में दो, हेड की संख्या कितना है अड़तालीस, बस इसको काट लीजिए, सत्तर दूना एक सौ चालीस, सत्तर में से अड़तालीस घटाएंगे बाईस, यानी बकरियों की संख्या कितना हो जाएगा बाईस। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखिए, कह रहा है सी आई पर जमा की गई बारह हज़ार रुपये की धनराशि, ठीक है, चक्रवृद्धि ब्याज पर कोई जमा किया गया बारह हज़ार रुपये की राशि है, मतलब यहाँ पर मूलधन दे दिया गया है बारह हज़ार। कह रहा है पाँच वर्ष में यह जो राशि है दुगुनी हो जाती है, पाँच वर्ष में कितना दुगुनी हो जाती है, तो कह रहा है कि वही धनराशि बीस वर्ष में कितना गुना कितना हो जाएगी। तो बहुत आसान क्वेश्चन है, ये गुना गुनी वाला क्वेश्चन है। इसमें आपको समय का पहाड़ा पढ़ना होता है और गुना की घात लगाना होता है। जितने बार समय का पहाड़ा पढ़ेंगे उतना घात लगाते जाएंगे। देखिए हम समय के पहाड़, देखिए पाँच वर्ष में ये दुगुना हो जा रहा है, तो सबसे पहले हमने बीस वर्ष तक जाना है, तो पहले हम लोग पहाड़ा पढ़ेंगे बीस तक, ठीक है, बीस वर्ष तक। तो पाँच का पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह, पंचों का बीस, बीस वर्ष तक पहुंच गए, यानी चार बार पढ़े। तो आप दो के जो घात है वहाँ पर चार, दो के घात चार कर दीजिए, तो दो के घात चार करेंगे तो सोलह आ जाएगा। अब क्या कीजिए, सोलह आया है तो इस जो मूलधन दिया गया है बारह हज़ार में, बारह हज़ार में सोलह से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका मालूम चल जाएगा कि बीस वर्ष बाद यह कितना धनराशि हो जाएगा। तो ये धनराशि हो जाएगा एक लाख बानवे हज़ार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन ट्वेंटी एट, प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का योग क्या है, योग क्या होगा। तो आप सभी जानते हैं कि अभाज्य संख्या क्या होती है, जो एक और स्वयं से, एक और स्वयं से कटे, इसके अलावा और किसी से न कटे, ठीक है। तो देखिए सबसे छोटी अभाज्य संख्या की बात करें तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो है, याद रखिएगा। उसके बाद अभाज्य संख्या क्या है, तीन है, फिर पाँच है, फिर सात है, ग्यारह है। हमें पाँच तक पूछा है तो पाँच तक लिख दिए और इसका योग पूछा है, इन सबको जोड़ दीजिए, अट्ठाईस आंसर हो जाएगा। अब देखिए रीजनिंग के क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखिए, कह रहा है यदि परसों मंगलवार था, था का मतलब होता है पास्ट में, ठीक है, यदि परसों मंगलवार था तो अगले कल के बाद का दिन को कौन होगा, ठीक है, मतलब फ्यूचर में पूछा रहा है कि कौन सा दिन होगा। तो सबसे पहले हम लोग आज मान लेंगे, आज से पीछे जाएंगे कि पीछे जाएंगे कितना, आज के पहले कल, बीता कल और उसके पहले बीता परसों। तो परसों मंगलवार था तो आज कौन सा दिन होगा, तो मंगल बुध बृहस्पतिवार यानी गुरुवार होगा आज। आज का दिन कौन होगा, गुरुवार। फिर कर अगले कल के बाद यानी आज गुरुवार है तो अगले कल यानी शुक्रवार होगा और कल के बाद कौन सा होगा, शनिवार होगा, तो आंसर शनिवार हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए थर्टी, कह रहा है किसी कक्षा में गौरी का स्थान ऊपर से तेरहवां है, ठीक है, टॉप से कितना है तेरहवां तथा नीचे से बीसवां है, तो उस वर्ग में कुल कितनी छा, कुल छात्रों की संख्या क्या है। तो बहुत इजी क्वेश्चन है ये, टॉप बटन वाला क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए फ्रेंड्स क्या होता है ना, इसमें कभी कभी लाइट लेफ्ट राइट से क्वेश्चन पूछा जाता है। उसमें पूछता है कि गौरी का स्थान लेफ्ट से इतना है, राइट से इतना है, तो उसमें टोटल वर्ग में कितने छात्र हैं, इस तरह पूछ लिया जाएगा। तो देखिए कोई वहाँ पर फार्मूला चेंज नहीं होता है। यदि लेफ्ट राइट पूछे तो टोटल निकालने के लिए कोई भी मतलब छात्रों की संख्या पूछा जाए, टोटल छात्रों की संख्या पूछ दिया जाए, तो वहाँ पर टोटल निकालने के लिए क्या होता है, left plus right minus one. अगर बात करते हैं टॉप बटन में तो टॉप प्लस बटन माइनस एक, टोटल निकालने के लिए ये फार्मूला लगता है। तो बस आप लोग फार्मूला रख दीजिए, टॉप से कितने स्थान पर तेरह और बटन से कितना है बीस, इसमें से एक घटा, तेरह और बीस को जोड़कर एक घटा लीजिए बत्तीस, तो कुल छात्रों की संख्या मालूम हो जाएगा, बत्तीस कुल छात्रों की संख्या है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिए, कह रहा है ए ने बी से कहा, ठीक है, तुम मेरे चाचा के इकलौते भाई के बेटे की बहन हो, ए बी बी का कौन है? तो ए मतलब बी का कौन है, मैंने बी ए को क्या कहेगी, ठीक है। तो बहुत ही आसान तरीका से हम लोग बना सकते हैं, इसका आंसर भाई होगा। देखिए ओरली भी बना सकते हैं, लेकिन मैं आपको डायग्राम से बताऊंगा ताकि कितना भी लॉन्ग मतलब क्वेश्चंस बनाए टेढ़ा मेढ़ा, आप लोग डायग्राम के माध्यम से इजी तरीका से बना सकते हैं। देखिए इसमें क्या करना होता है, बहुत कुछ कुछ कंसेप्ट वाली बात समझ लीजिए, आप ऑटोमेटिक बना लेंगे। देखिए सबसे पहले इसमें स्टेप वाइज बनाइए। देखिए स्वयं को बीच में रखिएगा, अपने दोस्त, अपने भाई, अपनी बहन, अपनी पत्नी को बीच में रखिएगा, ठीक है। एक स्टेप आप बढ़िएगा तो आप सभी जानते हैं कि एक स्टेप आपसे ऊपर क्या क्या आएंगे, आपके पापा, आपके मम्मी, फूआ, मामा, मामी, चाचा, चाची, ये लोग एक स्टेप आएंगे। एक स्टेप ऊपर बढ़िएगा तो आपके दादाजी, दादी जी, नाना जी, नाना जी, ये सभी लोग आएंगे। एक स्टेप नीचे आएगा अपने से तो आपके बेटा, ये सभी लोग क्या आएंगे, भांजा, भांजी, ये सभी आएंगे। तो इसी स्टेप पर बढ़ना होता है। और देखिए डायग्राम में आपको अगर आप मेल हैं तो मेल के लिए यहाँ पर क्या कीजिएगा, आयत से दर्शाइएगा, और फीमेल कोई है तो उसे हम लोग वृत्त से दर्शाएंगे, ठीक है। चलिए अब बनाते हैं। देखिए कह रहा है ए ने बी से कहा, ठीक है, तुम मेरे चाचा, तुम मेरे चाचा, ए जो है बी से कह रहा है, ए है जो बी से कह रहा है तुम मेरे चाचा, चाचा कौन होगा, ए का जो पिताजी होंगे और पिताजी के भाई चाचा होंगे, ए के चाचा के इकलौते भाई, चाचा के सिर्फ इकलौते भाई हैं, ठीक, मतलब ए का पापा ही हैं। भाई के बेटे, जब बताइए चाचा के इकलौते भाई के बेटा यानी स्वयं ए होगा, बेटा हुआ, बेटे की बहन हो, मतलब बहन है तो यहाँ पर खुल के बोल रहा है कि ए के बहन है, ठीक है। तो देखिए ये तो मतलब यहाँ पर मेल हो गया और बी फीमेल हो गया। तो कह रहा है ए बी का कौन है, तो बी ए को क्या कहेगी, तो भाई कहेगी। बहुत ईजी तरीका से बना लेंगे। क्वेश्चन देखिए थर्टी टू कह रहा है डी एल ओ सी को ई सी आई कोड किया गया। कैसे कोड किया गया, देखिए फ्रेंड्स क्या है ना, इसको पलट कर लिख दिया गया। डी एल ओ सी को यहाँ पर पलटिएगा ना, उल्टा करके लिखिएगा तो कोल्ड बनेगा, मतलब यहाँ पर क्या मीनिंगफुल वर्ड बन जा रहा है, है ना, जो एक अर्थ, कोल्ड मतलब क्या होता है, ठंडा होता है। और देखिए सी ई सी आई को भी पलट दीजिएगा तो आइस, यहाँ पर भी मीनिंगफुल वर्ड बन रहा है, आइस बन जा रहा है। तो कह रहा है टी ओ एच को, टी ओ एच इसके बाद अनुपात आगे क्या होगा, तो देखिए फ्रेंड्स ऑप्शंस था इतना सारा, ये सारे ऑप्शंस दिए गए था। तो देखिए टी ओ एच को भी पलटिएगा तो हॉट होगा। तो ऑप्शंस में ऐसा कौन सा, किसको हम लोग पलटे ताकि वो मीनिंगफुल वर्ड बन जाए, ठीक है। तो आप लोग ऑप्शन बी को पलटिएगा यहाँ पर ए ई टी को, तो देखिए इसको पलटने पर टी ई ए मतलब चाय बन जाएगा वर्ड।
मीनिंगफुल वर्ड बन जाएगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बाकी को आप पलटिएगा तो कोई मीनिंगफुल वर्ड नहीं बनेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखिए, चौबीस अनुपात एक सौ छब्बीस समानुपात अड़तालीस अनुपात आगे क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर चौबीस कैसे आया है, तो देखिए पाँच के स्क्वायर में से एक घटा दिया गया है तो चौबीस आया है। एक सौ छब्बीस कैसे है, पाँच के क्यूब में एक जोड़ दिया गया है, तो सेम उसी तरह कीजिए। यहाँ पे यहाँ पर क्या कीजिए कि आगे दो बढ़, अड़तालीस कैसे है, तो अड़तालीस सात के स्क्वायर में से एक घटा है, सात के स्क्वायर में से एक घटा है, तो अब अगला टर्म क्या होगा, इसके अकॉर्डिंग बनाइएगा, तो सात के क्यूब में एक जोड़ दीजिएगा, ठीक है। तो आप इसको करेंगे तो तीन सौ चौवालीस आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टी फोर, दर्द का संबंध औषधि से है तो दुख का संबंध किससे होगा, संतावना से होगा। दर्द होता है तो औषधि दिया जाता है, दुख होता है तो किसी को संतावना दिया जाता है। और देखिए फिगर से क्वेश्चंस भी पूछा गया था, सीटिंग अरेंजमेंट से भी पांच क्वेश्चंस पूछा गया था, ऐसे स्टूडेंट बोल रहे थे। और देखिए अब चलिए हिंदी के क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं। फोर्टी वन, जो सब कुछ जानता हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा, सर्वज्ञ होगा। फोर्टी टू देखिए ज्येष्ठ का विलोम शब्द क्या है, तो कनिष्ठ हो जाएगा। फोर्टी थ्री देखिए बच्चा का भाववाचक क्या होता है, बचपन हो जाएगा। फोर्टी फोर देखिए रसाल का पर्यायवाची शब्द क्या होगा, तो देखिए रसाल का पर्यायवाची शब्द में ऑप्शन था आम, नींबू, इमली, जामुन। रसाल मतलब होता है आम का ये पर्यायवाची रूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर्टी फाइव, शाश्वत का विलोम शब्द क्या होगा, नश्वर होगा, आप सभी जानते हैं। फोर्टी सिक्स देखिए शुद्ध शब्द कौन सा है, तो देखिए ऑप्शन देखिए सच्चिदानंद जो लिखा गया है इसमें से चारों में से कौन सही है, तो ऑप्शन बी जो है सच्चिदानंद इस तरह लिखा जाता है, बाकी सब गलत है। क्वेश्चन फोर्टी सेवन देखिए धूप में बाल सफ़ेद न करना मुहावरे का अर्थ क्या है, तो बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि मैं ऐसे ही अपना बाल सफ़ेद नहीं हुआ है मेरा, मतलब बहुत सारा अनुभव लिए हैं, काफ़ी ज़्यादा एज मतलब एज हो गए हैं, और जिसका एज ज़्यादा होता है उनके पास एक्सपीरियंस ज़्यादा होता है, अनुभव ज़्यादा होता है, अनुभवी जीवन बिताना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स था करने के लिए, यदि चादर के बाहर डैश पसारोगे तो पछताओगे, तो देखिए अक्सर बोला जाता है कि यदि चादर के बाहर पैर पसारोगे, तो ऑप्शन में देखिए पैर था, ऑप्शन हाथ, बाजू, टांग, पैर, तो ऑप्शन डी जो है ये सूटेबल है। यदि चादर के बाहर पैर पसारोगे तो पछताओगे, इसलिए जितना चादर है उतना ही में <laughs> उतना ही तक सीमित रहना चाहिए, ज़्यादा बाहर नहीं करना चाहिए। फोर्टी नाइन देखिए आग शब्द का तत्सम शब्द क्या है, तो ये हो जाएगा तत्सम। तत्सम शब्द क्या होता है, संस्कृत का शब्द होता है, तो अगिन जो हो जाएगा, क्योंकि अगिन देखिए संस्कृत का शब्द है। फिफ्टीन देखिए निर्जन का संधि विच्छेद क्या होगा, तो निह जोड़ जन हो जाएगा। अब देख लीजिए यहाँ पर थर्टी सिक्स जो है ट्रेड के क्वेश्चन से बिल्कुल रियल और ऑथेंटिक है, यहाँ से आपको एनालिसिस मिलेगा कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आते हैं, इसी लेवल का पैरामेडिकल स्टाफ में क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सा विभाग हॉस्पिटल को सफाई रखने का जिम्मेदार होता है? तो देखिए कौन सा विभाग, जो हाउस कीपिंग जो स्टाफ होते हैं, देखिए क्या होता है ना कि अक्सर हम लोग जाते हैं हॉस्पिटल में तो वहाँ पर सफाई कर्मचारी होते हैं, तो उसे हम लोग सफाई कर्मचारी बोल देते हैं, सच है साफी मारने वाला बोल देते हैं, लेकिन उनका नाम होता है हाउस कीपिंग स्टाफ। आप लोग बोलिएगा, आप लोग को ट्रेड रिलेटेड कभी कभी ओरली पूछ दिया जाता है कि जो सफाई कर्मचारी है उसे हम लोग क्या कहेंगे, तो हाउस कीपिंग स्टाफ कहेंगे। क्वेश्चन सेकंड देखिए, कौन सा जल में सफाई करने, कौन से जल में सफाई करने में कम साबुन और डिटर्जेंट लगता है? तो मृदु जल में मतलब कम डिटर्जेंट का उपयोग, साबुन और डिटर्जेंट कम लगता है। क्वेश्चन देखिए थर्ड, यदि किसी व्यक्ति को यदि किसी व्यक्ति को ब्लड ग्रुप मालूम नहीं पड़ता है तो उसको कौन सी ग्रुप का खून चढ़ाया जा सकता है? तो ओ निगेटिव ग्रुप चढ़ाया जा सकता है। क्वेश्चन देखिए फोर्थ, पीपीई का फुल फॉर्म क्या है? तो पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, यूनिसेफ का फुल फॉर्म क्या होगा? तो यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, कीटाणु शोधन के लिए कौन सा रसायन उपयोगी उपयोग नहीं कर सकते हैं? मतलब कौन सा रसायन का उपयोग नहीं कर सकते हैं कीटाणु शोधन में? तो देखिए क्लोरीन को कर सकते हैं, क्लोरीन को, और मिथा मीथेन को नहीं कर सकते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड को कर सकते हैं और अल्कोहल को भी कर सकते हैं कीटाणु शोधन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवेंथ, आज़ाद आज़ादी से ज़्यादा स्वच्छता जरूरी है, किसने बोला था? महात्मा गांधी जी ने बोला था। क्वेश्चन एट देखिए, निम्नानुसार राख कौन सी कचरा से संबंधित है? तो देखिए राख जो होता है ये सॉलिड वेस्ट होता है, ठोस वेस्ट होता है। क्वेश्चन देखिए नाइन्थ, हॉस्पिटल की कौन सी जगह ज़्यादा संक्रमण होने की खतरा होता है? तो देखिए लेबर रूम जो होता है जहाँ पर डिलीवरी वगैरह होता है बच्चों का, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा संक्रमण फैलने का चांस रहता है, इसलिए वहाँ पर कभी भी जाइएगा तो काफ़ी मास्क वगैरह, हैंड ग्लव्स, जूता, ये सभी पहन कर जाइएगा, काफ़ी ज़्यादा संक्रमण की खतरा खतरा होता है वहाँ पे। टेन देखिए, टॉयलेट साफ करने के लिए कौन सा एसिड इस्तेमाल किया जाता है? तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का इस्तेमाल होता है। क्वेश्चन ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कितने बार तो ऐसे जिसमें मान लीजिए trade question नहीं पूछा जाता है, वहाँ पर जिसमें ओरली ट्रेड मतलब ट्रेड से क्वेश्चंस पूछ दिया जाता है ऑफिसर्स द्वारा, तो ये सब क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। चर्म विशेषज्ञ को क्या कहते हैं? तो डर्मेटोलॉजिस्ट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए question number twelve, E S S Yarn scientific solutions company जो भारत में ई टॉयलेट बनाया था, यह कंपनी कौन से राज्य का था? तो केरल राज्य के था। क्वेश्चन देखिए थर्टीन, सफाई कार्य में अल्कोहल को इस्तेमाल करने का फायदा क्या है? तो ये देखिए अल्कोहल इसलिए हम लोग यूज करते हैं ताकि दाग धब्बे पूरी तरह से छोड़ देता है।
क्वेश्चन फोर्टीन देखिए, कौन सी एसिड शरीर में खाना हजम करने में मददगार होता है? तो वो है, आप सब जानते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। क्वेश्चन फिफ्टीन देखिए, वाइपर का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो पानी की सफाई के लिए किया जाता है। क्वेश्चन देखिए सिक्सटीन, आग बुझाने वाले यंत्र में कौन सी गैस होती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू गैस होता है। आप सभी देखे होंगे, हर चाहे वो बैंक में हो चाहे कोई भी सार्वजनिक जगह पर ये आग बुझाने वाला होता है, रेड रंग का होता है। चाहे आप सभी देखिएगा छोटे छोटे गाड़ियों में भी होता है, जो अपना पर्सनल होते हैं गाड़ी, उसमें भी लोग लगा कर, चाहे जो निजी वाहन हो चाहे कोई भी वाहन हो, उसमें ये रखना ज़रूरी है आग बुझाने वाला अग्निशामक यंत्र, जिसमें क्या होता है कार्बन डाइऑक्साइड, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सेवेंटीन देखिए, ग्लास में धूल कणों को हटाने के लिए कौन सा सबसे अच्छा है? तो देखिए डिटर्जेंट उपयोग करना चाहिए, पानी, गीले मॉप, सूखा कपड़ा। तो देखिए कभी कभी ग्लास वगैरह रहता है उसमें गंदा मतलब धूल वगैरह चल जाता है, तो सबसे पहले आप सूखा कपड़ा से उसे साफ कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन एटीन देखिए, हमें कूड़ा को हमेशा डैश में फेंकना चाहिए। ऑप्शन था रोड पे, नालों में, नदी में, कूड़ेदान में। तो आंसर हो जाएगा कूड़ेदान में हमें कूड़े को फेंकना चाहिए। नाइनटीन देखिए, ब्लीचिंग पाउडर में डैश होता है, तो क्या होता है? क्लोरीन में होता है। क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी, अपशिष्ट पदा पदानुक्रम में थ्री आर संदर्भित करता है, तो काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, रिड्यूस, रीयूज, रिसाइकल ये प्रदर्शित करता है। ट्वेंटी वन देखिए, क्लीनिंग सोप किस प्रकार के यौगिक होता है? तो क्षारीय यौगिक होता है। ट्वेंटी टू देखिए, रोगी देखभाल देखभाल क्षेत्र में झाड़ू का उपयोग करना चाहिए, तो देखिए कभी भी यूज नहीं करना चाहिए। कभी भी आप रोगी देखभाल क्षेत्र में कभी भी झाड़ू का उपयोग नहीं करना, वहाँ पर अच्छे तरीका से सफाई मतलब क्या बोलते हैं साफ ही मरना चाहिए। क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी टू और ये तो हो गया। ट्वेंटी थ्री देखिए, आईसीयू का पूर्ण रूप क्या है? तो इंटेंसिव केयर वार्ड्स होता है, गहन देखभाल वार्ड होता है आईसीयू का फुल फॉर्म। ट्वेंटी फोर देखिए, काफ़ी सीरियस सीरियस लोग ही जाते हैं आईसीयू में। कौन सी केमिकल जल की शोधन के लिए इस्तेमाल होता है? तो जल शोधन में क्लोरीन, सोडियम बाइकार्बोनेट, इन सब का उपयोग किया जाता है जल शोधन में। ट्वेंटी फाइव देखिए, सूखे पत्तों को किस कूड़ेदान में रखेंगे? देखिए मैं आपको बहुत अच्छा तरीका से बताऊं, यदि आप आ, मेरे पाँच छः पार्ट बनाया हूँ, छः पार्ट तक बना दिया हूँ, यदि आप उस पार्ट को देख रहते हैं तो सफाई कर्मचारी में उससे बाहर क्वेश्चन जाने वाला नहीं है। बहुत देखते हैं आजकल यूट्यूब पे लोग सैनिटाइजर से करेक्ट क्वेश्चन आएगा, हद हो गया भाई, सैनिटाइजर से क्वेश्चन आएगा, लोग लगाते हैं सैनिटाइजर का। अरे दोस्त मैं आपको पढ़ाया हूँ, देख लीजिएगा जाकर यूट्यूब पे, आप सर्च कीजिएगा तो मेरा ही आएगा, S S defence academy channel का लगभग। तो जितने भी पार्ट कराया हूँ सभी प्रीवियस क्वेश्चन है, उससे ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा सफाई कर्मचारी में। कुक का भी कराऊंगा, चैनल से जुड़े रहिएगा आप सभी। देखिए तो देखिए क्या होता है ना, जो डस्टबिन होता है ये सामान्यतः दो तरीका का होता है, एक होता है नीला और एक होता है हरा। देखिए नीले में क्या करते हैं, सूखा, जैसे सूखे कूड़े, सूखे चीज़ बोलते हैं, जैसे बोतल वगैरह होता है वो फेंक देते हैं ऐसे नॉर्मली कागज़ वगैरह। लेकिन गीले में मतलब जैसे, जैसे हरा वाला होता है उसमें क्या करते हैं, जैसे नाली के कुछ कचरा हो, चाहे मतलब कोई लिक्विड चीज़ में हो, गोबर वगैरह, इसको फेंकते हैं। किसमें, हरा वाला में। तो देखिए सूखा पत्ते को किस कूड़ेदान में रखेंगे, तो नीले कूड़ेदान में रखेंगे। सारे डस्टबिन के बारे में बताया हूँ, देख लीजिएगा। हॉस्पिटल में कितने तरह का डस्टबिन होता है, सार्वजनिक स्थान पर कितने होता है, सभी मैं डिटेल्स में बताया हूँ, देख लीजिएगा वीडियो जाके। 26 देखिए, फिनाइल की गोलियाँ का प्रयोग कहाँ किया जाता है, तो आप सभी जानते हैं टॉयलेट बेसिन में, अलमारी में, बक्सा में, इन सब में क्या होता है, फिनाइल की गोलियाँ रख दिया जाता है। 27 देखिए, सफाई कर्मचारी लैट्रिन सफाई लैट्रिन सफाई करते समय क्या यूज करते हैं, तो देखिए ऑप्शन था mask, shoe, hand gloves, all, तो ये सभी करते हैं, बिल्कुल सही है। 28 देखिए, कौन सी कचरा को पुनः चक्र प्रक्रिया से चक्रिया से काम नहीं आ सकता है, तो देखिए पॉलीथीन को इसे पुनः चक्रण कर सकते हैं, ग्लास को भी कर सकते हैं, केक को नहीं कर सकते हैं, पेपर को भी कर सकते हैं, तो ऑप्शन सी सही है। 29 देखिए, सोना का रासायनिक सूत्र क्या है, तो देखिए केमिस्ट्री से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जैसे फार्मूला बेस क्वेश्चन पूछ जाएंगे, नमक का रासायनिक सूत्र, ब्लीचिंग पाउडर का, ये सभी क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा। तो मैं पढ़ाया हूँ, देख लीजिएगा, सभी उसमें क्वेश्चन पूछा गया है प्रीवियस में, जैसे दो हज़ार पंद्रह सोलह एग्जाम हुआ था, ग्यारह बारह में हुआ था, उन सब में ये क्वेश्चन पूछा गया है केमिस्ट्री से, तो ध्यान रखिएगा। मैं वैसे लाऊंगा अभी और तीन पार्ट आएगा, दस पार्ट तक मैं बोला था, तीन पार्ट और कराऊंगा, जो काफ़ी बन गया है लेकिन मैं टाइम से कराऊंगा। संतरा में कौन सा एसिड मिलता है, तो आप सभी जानते हैं सिट्रिक एसिड मिलता है। 31 देखिए, इनमें से कौन सी संक्रमित बीमारी नहीं है, तो ऑप्शन था मिसेल्स और उसके बाद टीबी, डायबिटीज और डेंगू। तो देखिए ये संक्रमित बीमारी डायबिटीज नहीं है, बाकी सभी है। 32 देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड का रासायनिक सूत्र देखिए यहाँ से फिर पूछ दिया CO2 होता है। केमिस्ट्री से लगभग तीन चार क्वेश्चन पूछा ही जाता है। 33 देखिए, कौन सी शैली जो कौन सी शैली में लैट्रिन में बैठने की सुविधा होती है, तो आप सभी जानते हैं वेस्टर्न टॉयलेट जो होता है, आपसे जिसमें बैठ कर उस पर लैट्रिन, जिसके पैर और में प्रॉब्लम होता है वो क्या करते हैं, उस पर बैठ के लैट्रिन वगैरह करते हैं, तो आपसे इसको कहते हैं वेस्टर्न टॉयलेट, ठीक है। अब देखिए बायो टॉयलेट में डाइजेस्टर में क्या रहता है जो मानव मल को अपघटित यानी डीकम्पोज करता है, तो देखिए बायो टॉयलेट में बैक्टीरिया होता है जो क्या करता है, जो मानव के जो मल मूत्र होते हैं उसको क्या कर देता है, डीकम्पोज कर देता है। आप सभी देखे होंगे कि पहले रेल जो रेलगाड़ी जो जितने भी ट्रेन थी उसमें क्या होता है, ये बायो टॉयलेट नहीं था, लेकिन अब सब में कर दिया गया है बायो टॉयलेट का, मतलब वहाँ पर लगा दिया गया है। क्योंकि पहले क्या होता था, कोई भी मल मूत्र करता था तो नीचे ट्रैक पर गिरता था, तो जिससे काफ़ी ज़्यादा गंदगी फैलता था। लेकिन अब क्या है कि अब जो भी मल मूत्र होता है ट्रेन के अंदर तो वो क्या होता है, वो डिकम्पोज होता है बैक्टीरिया के कारण, ताकि मतलब इससे गंदगी नहीं फैलता है। थर्टी फाइव देखिए, हरे कर हरा कूड़ेदान में कौन सा अपशिष्ट को रखा जाता है? तो मैंने बताया ना, गीले जितने भी अपशिष्ट पदार्थ होते हैं उसको रखा जाता है। तो देखिए कूड़ा करकट ये तो नहीं रखेंगे, प्लास्टिक बोतल ये तो आ, नीला नीला वाला में रखेंगे, और ये गोबर देखिए गोबर गीला होता है ना, तो इसे हरा कूड़ेदान में रखेंगे, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखिए, फर्श टाइल्स दीवार की सफाई के लिए किस टास्किक केमिकल का उपयोग होता है? तो देखिए इसमें आर वन टास्किक केमिकल का उपयोग होता है। देखिए फ्रेंड्स, इससे हर एक पैरामिलिट्री फोर्स में जिसमें ट्रेड, जिसमें अब मान लीजिए सफाई कर्मचारी पोस्ट के लिए आप अप्लाई किए हैं ट्रेड, ट्रेड के लिए, तो क्या होता है कि वहाँ पर यहाँ से क्वेश्चंस बनता है ओरली। अगर आपका एग्जाम में ऑफिसर्स द्वारा ओरल पूछ दिया जाता है यहाँ टास्किक केमिकल से कि बताइए कि आ, कांच वगैरह में कांच को साफ़ करने के लिए कौन सा टास्किक केमिकल का उपयोग होता है, तो देखिए आर वन से लेकर आर नाइन तक टास्किक केमिकल है, जिसके लिए मैं एक वीडियो बनाया हूँ, सेपरेट वीडियो बनाया हूँ। आप टास्किक केमिकल आर वन से लेकर आर वन नाइन सर्च कीजिएगा ना तो मेरा वीडियो मिल जाएगा आपको, उस वीडियो को देख लीजिएगा, वहाँ से ये क्वेश्चन आता ही आता है हंड्रेड परसेंट। तो फ्रेंड्स ये रहा, देखिए मैं आपको ट्रेड रिलेटेड क्वेश्चंस में थर्टी सिक्स क्वेश्चंस करा दिया, और बाकी जीके, जीएस, हिंदी, रीजनिंग सभी क्वेश्चंस आप देख लिए। ये जितने भी क्वेश्चंस है रियल हैं फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स कैसा लगा आपको वीडियो, आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर एक मतलब कमेंट्स कीजिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशंस मिलता है आपके एक कमेंट से। और आप लाइक कर दीजिएगा ताकि इम्प्रेशंस अच्छा रहे हमारे यूट्यूब चैनल के, ताकि मैं भी, आप मान लीजिए मैं आपको इतना मेहनत कर रहा हूँ तो मुझे भी कुछ अच्छा रिस्पॉन्स मोटिवेशंस दीजिए, ताकि मैं आपको और अच्छा अच्छा वीडियो लाऊं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने लगभग छः पार्ट तक करा दिया हूँ पैरामेडिकल स्टाफ सफाई कर्मचारी के लिए ट्रेड क्वेश्चंस का, और लगभग तीन या चार पार्ट आएगा जिसमें लगभग दो सौ क्वेश्चंस मैं कराने वाला हूँ, जो काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूरे यूट्यूब पर नहीं है अभी। अभी के डेट में सिर्फ मैंने पाँच क्वेश्चंस कराया हूँ, लगभग पाँच छः पार्ट कराया हूँ, लगभग पचास पचास क्वेश्चंस करके, वो सारे प्रीवियस क्वेश्चंस कराए हूँ दो हज़ार ग्यारह से लेकर दो हज़ार पंद्रह तक। उससे ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। सफाई कर्मचारी के लिए स्पेशली बोल रहा हूँ, कुक का भी लाऊंगा, तो बस चैनल से आप जुड़े रहे और अपने दोस्तों में यदि आप शेयर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड क्या होता है ना, किसी के भी हेल्प हो जाता है अगर ये पढ़ लेता है तो। मान लीजिए आपके एक शेयर से क्या पता किसी का फ्यूचर बन जाए, तो आप शेयर भी कर सकते हैं। ठीक है दोस्त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के एनालिसिस में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा जय हिंद।